मन्पर विराजबान यहां के पुरव मुख्यमंत्री स्रीमान दूमल जी, स्रीमान शान्ता कुमार जी हिमाचल प्रदेश भारतिये जनता पार्टी के द्यक्षर, स्रिमान सत्पाल जी केंद्र में मंत्री परिशत के मेरे साथी, स्री जगत प्रकाश नड़ा जी सावर्चन गहलोज जी, चोद्री बिरेंद्र सी जी, डाक्टर सत्पाल सी जी यहां के साउसत, स्रिमान अरुराग ठाकोर जी यहां के प्रभारी और विहार सरकार में मंत्री, स्रिमान मंगल पांड़े जी मन्च पर बिराजमान, सभी वरिष्ट महानुभाव और विशाल संख्या में पदारे हुए मेरे प्यारे भाई और बहनों सभाये तो हमने बहुत देखी है लेकिन आज इस मैदान में मैं देख रहा हूँ कि आठ मंजिला सभा है उपर तक मुझे पता नहीं ये दूर दूर छत पे चड़े विये लोगों को सुनाई देता होगा और नहीं सुनाई देता होगा हिमाचल के साथ मेरा बड़ा विशेस नाता रहा है हिमाचल ने मुझे भरपूर प्यार दिया और मैं जानता हूँ पहडों से नीचे तराई में कहीं पहुचना है तो कितने पहले निकलना पड़ता है कितना पैदल चलना पड़ता है कितना कश्ट उठाना पड़ता है कि मैं भली भाती समझता हूँ और उसके बावजुद भी दूर दूर परवतों की चोटियों से उतर उतर करके आप मुझे आशिरवाद देने आये हैं मैं रुदय से आपका अभिन्दन करता हूँ आप सब को नमन करता हूँ ये देव भूमी है ये वीर माताओं की भूमी है और ये बीर, ओजस्वी, तेजस्वी सपुतों की धर्ति है माता नैना देवी के अशिरवाद से यहां की आध्यात्मिक छेत्रा निरंतर प्रज्वलित रहती है भाईयों बहनों, ये गोविन सागर मैं देख रहा हूँ गुरु गोविन सीची की याद दिलाता है लेकिन ये गोविन सागर, बिलास पूर के लोगों के उस्तियाग और तपसिर्या की कथा भी कहता है कि देश में कृशी क्रांती लाने के सपने को लेकर के बिलास पूर ने जो त्याग किया उसी के कारण भाखरा डेम बना, नंगला डेम बना, भाखरा नंगला डेम और उसी त्याग का परणाम है कि पंजाब हो, हर्याना हो, वो हरा भरा बना लेकिन उसके मूल में, ये बिलास पूर और इसी त्याग के के लोगों की त्याग की गाथा, उसमें समाई हुई अरे गोविन सागर, यहां के नागरिकों ने देश के विकास के लिए जो त्याग किया, देश के लोगों को अन्न मिले हमारी खेती फले फुले, इसके लिए जो त्याग किया उसी के काराण, देश समय रहते, अन्न के भंडार हमारे किसानों ने भर दी अर इसलिए देश में जब जब कृशी विकास की बात आती है, तो बिलासपूर के त्याग की बात, सदा, सरवदा, गोल्डन, पृष्ट की तरह लिखी जाती है भाई ये बेहनों, अर ये बिलासपूर, ये हिमाचल, हिंदुस्तान क्या कोई ऐसी लडाई नहीं है देश की सिमाओं की सुरक्षा के लिए, देश के तिरंगे जंडे को आन, बान, शान बचाने के लिए कोई ऐसा काल नहीं होगा, कि मेरे हिमाचली वीर सपूतों ने देश के लिए बलिदान न दिया हो माभारती के लिए बलिदान न दिया हो ऐसा, इस धर्ती में कभी सुनने को नहीं मिना तिन तिन चार चार पिड़ी अपनी जवानी देश की रक्षा में सिमाओ पर खपा दी है ऐसे तो अंगिलत परिवार यह हमारी हिमाचल की गोद में पलते हैं और इसलिए त्याग, तपस्या, बलिदान, दियात्मा हर विशे में हिमाचल न अपनी एक शान बनाई है, अपनी आन बनाई है और अगर ऐसे हिमाचल के लिए कुछ करने का मोका मिले तो इससे बड़ा जीवन का सवभाएग्य क्या होगा आज यहाँ एक ही कारकम में कितने सारे प्रकल्प करीब करीब पंद्रा सो करोड रुपिय के का कुछ सिलान्याच, कुछ लोकार पर हिमाचल में एम्स का बनना यह सिरफ हिमाचल के लाब में है ऐसा नहीं है हिमाचल का तो लाब है ही है लेकिन हिमाचल यह बहुत बड़ा टूरिस प्लेस है देश के कौने कौने से यात्री यहां आते है और अक्सर यहां की पहडियों में किसी ने किसी अकस्मात के खारा बस की बस नीचे खाई में चले जाना दूर दूर से लोग आते है अगर उनको ट्रॉमा सेंटर की सुविधा मिल जाए एम जैसी वबस्ता मिल जाए तो हिंदुस्तान के किसी भी कौने से आये होया आत्री को भी यह हिमाचल की धर्ती उसको ठिक्ठा करके उसका स्वास अच्छा बना करके अब एम साने के बाद उसके घर लोटाएगी और जब हिंदुस्तान से आने वाले को पता चलेगा कि हिमाचल में मेरी यतनी देखभाल होती है तो यहाँ तुरिस्ट का भी आना मन करेगा बहुत साल पहले मुझे पता है मैं गुजरात में था हमारी पार्टी के एक ट्रेजर हुआ करते थे वे परिवार के साथ धिमा चलाए थे और शिमला के पास अकस्माथ हो गया हर किसी को गंबीर चोट आई कुछ सीरियस चोट आई लेकिन चंदीगट अस्पताल तक उनको ले जाना पड़ा और जाते जाते रास्ते में दो लोगों की मृत्ति हो उनका मुझे फोन आया मैंने हाँ हमारे पार्टी कारकरताओं को फोन किया अमेरे का देखिये भई यह हमारे पार्टी के परिचित लोग है सारे लोग मदद में लग गए कोई खुन देने के लिए कोई उनकी चिंता करने के लिए और इसने मुझे भली भाती पता है कि हिमाचल में जो यात्री आता है बेश के कौने कौने से उसे जब ये इस व्यवस्ता का पता चलता है तो आने के लिए उसका विश्वास बढ़ जाता है और इसलिए एम, हिमाचल वाच्चियों के लिए तो एक जीमन, संझीमनी लेकर के आया है लेकिन हिमाचल की आर्थिक बवस्ता के लिए तूरियम को बढ़ा देने के लिए यह अस्पताल एक बहुत बड़ा मिल्कुर कारण बन सकता है और इसलिए हिमाचल में अस्पताल बनना मुलबदेश के टूरिजम को भी बढ़ावा देने का काम है जो आज बिलासपुर की धर्ती पे हो रहा है यहाँ आने से पहले मैं सरकारी कारकम में था और वहाँ पर मैंने एम्स का सिलान्याज का कारकम किया और वहाँ पर मुझे उसका सारा मोडिल दिखाये गया मैप दिखाये गये और जो बात मेरे सामने प्रस्तूत की गई तेरा सो करोड रुप्यों की लागत से बनने वाला है अस्पताल न सिरफ हिमाचल के लिए लेकिन पूरे उत्तर भारत के लिए उसका जो डिजाइन है द्रश्य है मैं समझता हूँ ये स्टेट अब दा आर्ट बनेगा ये मेरा विश्वास और इसलिए एक ऐसी विवस्ता जो हिमाचली के स्वास्तर से जुड़ी है हम जानते हमारी इस इलाके में सामान एरुप से हिंदुस्तान में जो पुरुषों के मुर्ति उदर है हिमाचल के पुरुषों के मुर्ति उदर जादा है यहाँ पर फेपड़े की बिमारी, सांस की बिमारी 30-40 साल की उमर होते होते बहुत एक लोग इसके शिकार हो जाते हैं अर इसलिए हिमाचली लोगों के लिए अगर स्वास्त का सही प्रबंद हो जाता है तो मैं मानता हूँ हिमाचल के जो हमारे वीर जवान है जो देश के लिए मर मिटते हैं ऐसे हिमाचली का हर नवजवान राष्ट के कल्यान के लिए सामर्थवान बनेगा यहाँ की माता और बेहनों को उत्तम से उत्तम आरोग के की सुविधाएं मिलेगी रोजगाएं की भी संभावना बड़ेगी यह ऐसा केंपस बन रहा है कि जिसमें तीन हजार से ज़्यादा लोग एक साथ वहाँ काम करते हैं आप कल्पना कर सकते हैं कि एक अस्पताल बनने के साथ रोजगार की भी कितनी संभावनाएं बड़ती हैं हमारे नड़ा जी आरोग के मंतरी है भारत सरकार में आरोग के कि सेवाओं को ले करके अनेक नए नए तौर तरीके नुन्ना क्योंकि उनको हिमाचल का अनुभव में रहा है पहले अभी उन्हाने एक योज़ना बनाई हैं इंद्र धरूश अगर दुनिया के किसी देश में इंद्र धरूश नाब की योज़ना होती तो उसकी कितनी वहावाई होती मैं कल्पना नहीं कर सकता लेकिन भारत में चीजों को समझते समझते ज़रा देर लगती है हमारे देश पे इतनी सारी आरोग्य की सेवाएं बच्चों के लिए टीका करण नजाने कितने अभ्यान टीवी पर रेडियो पर इतनी एडूटराइजमेंट लेकिन उसके बावजुद भी लाखों बालक टीका करण से बंचित रह जाते हैं लाखों बालक छूट जाते हैं और टीका करण एक छोटी सी चीच से छूट जाने के कारण पांच दर्थ साल के उमर में पहुचते पहुचते ही किसे ने किसी गंबीर बिमारी का वो शिकार हो जाता है जीवन भर परिवार के लिए चिंता का कारण बन जाता है जवान माबाप को अपने सपने छोड़ करके अपने संतान के पीछे बेटा हो या बेटी हो अगर उसको लकवा मार गया कोई नई बिमारी आ गए तो अपनी जवानी बेटे के लिए खपा दे दी पड़ते है इन बच्चों को कौन बचा है हमारे नड़ा जी ने बिड़ा उठाया है इंद्र धनूश योजना के द्वारा इंद्र धनूश योजना के द्वारा टीका करण का एक भियान चलाया उन्होंने और पहले राउन में जब भियान चला जो छुट गए थे ऐसे बालोकों को डून डून करके उनका टीका करण करवाया बात में देखा अभी भी कुछ छुट गए है और ये भी ध्यान में आया कि शहरी खेत्र में छुट गए है ये और चिंता का विशे है तो हमारे नड़ा जी ने फिर से अभियान धाना ताई किया है और इसी सप्ता देश बढ़ में फिर से एक बार इंद्र धनुशियोजना के मात्यम से जो बच्चे टीका करण से छुट गए है उन बच्चों की जिंदगी बचाने के लिए भारत सरकार पुरे देश में नड़ा जी के नेत्रुत्व में अभ्यान चलाने जा रही है दिवाली के पहले ऐसे बालकों को खोच खोड़ करके टिका करण करवाना है मैं भारतिय जंता पार्टी के सभी कार करताओं को देश भर के कार करताओं को मैं सभी एंजियो को मैं सभी नागरीकों को मैं एंसिसी हो एंसेस हो उसके क्रडेट्स को मैं स्कूल कॉलेजिस को मैं राजनितिक दलों को मैं राज्यों की सरकारों को हर किसी से आगरह करता हूँ कि दिवाली के पहले ये जो इंद्र धनुस फिर एक बार का जो अभ्यान शुरू हो रहा है आप भी ऐसे बच्चों को खोजने में मदद दीजिए टिका करण करवाईए और अगर एक बच्चे का भविश्म होने वाली बिमारी से आपने बचा लिया किसी भी नागरिक ने पुन्य का कारी किया तो जीवन में इसके बड़ी भलाई का काम क्या हो सकता भाईयो भणो आज यहाँ ट्रिपल आईटी का भी एक सिलान्यास हुआ है एक नए भवन के लिए ट्रिपल आईटी का काम होना जा रहा है यह बात सही है अच्छे परीशर भी समय की मांग होती है अच्छे परीशर की अपने एक तांकत होती है हम देट्रिपल आईटी का एक ऐसा परीशर बनाने के लिए सोचा है कि जो सच्चे अर्थ में सिख्षा का और सौंसकार का रहाम बना रहे है कभी-कभी लगवकों लगता है कि ट्रिपल आईटी जैसेग इंस्ट्रिटूट आती है तो एक नई कॉलेज बन जाती है हिमाचल के मेरे प्यारे भाईव्य भैनों ट्रिपल आईटी का मतलब ये नहीं है कि एक कॉलेज जुड़ गई ते ट्रीपल आईटी का आने का मटलब है हिमाचल में एक नए यूग का सिलान्यास हुआ है आधुनिक हिमाचल का सिलान्यास हुआ है टेक्नोलोजी के शेत्र में नई उचाई योग पार करने वाला ऐसे हिमाचल का सिलान्यास हुआ है एक ऐसी नई पीड़ी को जन्म देने का ये सिलान्यास हुआ है जहां से हिमाचल के ऐसे नवज़मान निकलेंगे जो देश के भविश्यों को बनाने में काम आएंगे टेक्नोलोजी के माध्यम से काम आएगे और इसलिए ये कोई इमारत नहीं है एक नई कॉलेज नहीं है एक ऐसी चीज है जो हिमाचल को आधुनिक्ता की तरब ले जाने के लिए देश को आधिनिक्ता की तरब ले जाने के लिए एक बहुत बड़ा योगदान देने वाले आज मुझे एक तीसरा आउसर भी मिला हमारे शांता कुमार जी के कारक्षेत्र में स्टील इंडस्ट्री का लोकारपन सरकार कैसे चलती है और सरकार पहले कैसे चलती थी ये अगर समझना है तो स्टील की इंडस्ट्री को देख लीजिए समझ जाएगा सिरफ सत्तर करोड रुपयों की लागत का कारकाना लेकिन भारत सरकार के ही दो डिपार्टमेंट अंदर अंदर लड़ते रहे साथ साल तक ये प्रोजेक्ट लटका रहा है साथ साल सत्तर करोड रुपयों का प्रोजेक्ट साथ साल लटकता रहा है क्यों एक department दूसरे department के घिलाब दूसरा तीसरे के घिलाब और कौण कचरियां चालती थी क्योंकि दुरूबल सरकार ऐसी थी कि जहां हर department में एक प्रधानमंत्री हुआ करता एक सरकार में आने एक सरकारें थी और रिमोट से चलने वाली दूसरी सरकार और इसके कारण ऐसे महत्वपन प्रोजेक्ट लटके पड़े थे मैं इन दुनों भारत सरकार में प्रगती नाम का कारेकम करता हूँ हर महिने देश के समी मुख्य सचिवों के साथ बैठता हूँ वीडियो कांफ्रोंस में और जो पैंडिंग मामले होते हैं उसको निकालता हूँ ये उना के पांथ रेल 40 साल से अटकाफ़डा प्रोजेक्ट मैंने निकाला हूँ मैंने का क्यों नहीं ये बिलात्पुर को रेल चाहिए कि नहीं चाहिए लाखों करोडों के प्रोजेक्ट एक डिपार्ट्मेंट चलाता है दूसरा दबा करके बैठा हुआ था ये सारे निकाल निकाल करके क्लियर करवा रहा हूँ भाईयो भेनो सरकार का काम होता है सभी डिपार्ट्मेंट को साथ ले करके उत्तम से उत्तम परग्राम दे रेका और आज हमारी सरकार बने के बाद उस पुरानी सारी समस्याओं को निकालते निकालते कुछ महीनों से उसका प्रोडॉक्शन चालू हो गया कई नवजवानों को रोजगार की संभावनाय बनी सरिया के कारण यहां के मकान बनाने में यहां के उद्ध्यों के इमारते बनाने के अंदर लोकल सरिया, सस्ते में भी मिलेगा, रोजगारी भी मिलेगी और आज उसका भी लोकार्पन करने का मुझे अउसर मिला है मैं मेरा सवभागी मानता हूँ और हिमाचल की जनता को मैं अर्पीद करता हूँ भागयो बेरनो वन रेंक, वन पेंशन सेना के निवरत अधिकारी आये करके मुझे भी सन्मानित कर रहे है और मैं देख रहा था वो इतने भाव विभोर थे इस देश का सेना का हर जवान उसी भाव से मैं आशिरवाद दे रहा है 40 साल से लटका हुआ मसला, 40 साल कोई पूछने बाला नहीं थे हिमाचल के अंदर मैं चुनाव सभा में आया था तब मंडी में मैं ने गोशना की थी कि हम वन रैंक वन पैंशन देखे रहेंगे अब तक तीन किस के पैसे दे चुके हैं और निकट भविश में चौती किस का भी पैसा चला जाएगा सेना के जवानों के घर्म और यह चोटे-चोटे जवान होते हैं बड़े-बड़े बाबुओं कर नहीं होता है उनके घरों में सीधा चेक चला गया पैसे करीब साड़े आठ हजार करोड रुपया उनको वित्रित कर जाएगे मैं जानता हूँ इसके कान सरकार पे बोज पढ़ता है तकलिप आती है रुकावाट आती है लेकिन उसके बावजुद भी मेरे लिए मेरे देश का सेना का जवान मेरी प्राथपिता है अभी तीन दिन पहले सर्जिकल स्ट्राइटी सालगीरा हुई मैं देश के मिडिया का अभार वेक्त करता हूँ जिस प्रकार से सर्जिकल स्ट्राइट की सालगीरा को जिस प्रकार से उन्होंने प्रदशित किया पुनर स्मरर करवाया उन्होंने इतनी बड़ी सेवा की है मिडिया के लोगों ने देश के जवानों के प्रती देश के नागरिकों के आदर में बढ़ोत्री होती है ऐसा करवेश सेना के प्रती गवरों का भाव जटता है और यही तो भावना है जिसके लिए 25-30 साल का नवजवान सारे सपने एक तरब रह करके सीने पर गोलिया जिलने के लिए तयार हो जाता है यही तो भावना होती है यह भावना बरकरार रखने के लिए सर्जिकल स्ट्राइक के एक साल को देश के मिडिया ने जिस प्रकार से प्रगट किया प्रस्तूत किया देश के जमानों का भी होसला बुलंद किया मैं उनका भी आभार रखते करता हूँ और सर्जिकल स्ट्राइक करके हमारी देश की सेना ने दिखा दिया है हम भी कुछ कम नहीं हम भी किसी से कम नहीं और आज आज देश की सेना उसका जो मोरल हाई है शायद कई वर्षों के बाद देश की सेना में ये रुटबा देखने को मिल रहा है ये मोरल हाई और यही तो सबसे बड़ी ताकत होती है उसकी मन की सिती उसके संकल्प का सामर था उसके त्याद की प्राकास्टा यही तो राष्ट की संपती होती है मैं आज जब इवाँ चल वीरों की धर्ती पुनाया हूँ तब हर गाउं में पांच पतास बरे फोजी लोग रहते हैं मैं उन सब को नमन करता हूँ जिननों देश की सेवा किया जो आज देश की सेवा कर रहे हैं भाविये बैनों इन दिनों हिमाचल में करीब करीब तेरा प्रोजेक्ट ऐसे चल रहे हैं परियोजनाएं जिसमें साथ बड़ी सड़क है ट्रांस्पोर्क शेत्र के साथ पेट्रोलियम के दो पावर के दो रेल्वे का एक अर्वन डिवलोप्मेंट का एक यह तेरा प्रोजेक्ट ऐसे हैं जिसमें भारत सरकार हिमाचल में पंदरा हजार करोड रुपीय लगाएगी पंदरा हजार करोड रुपीय ये पंद्रह हजार करोड रुपया जब हिमाचल में लगेगा अब कल्पना कर सकते हैं उन प्रोजेक्ट के लागू होने समय कितने लोगों को रोजगार मिलेगा जो व्यवस्ताइं विक्सित होगी वो नए हिमाचल को बनाने में कितने बड़ा योगदान देगी ये हम बली बाती जानते हैं भाईयो बेहनों हिमाचल के साथ मेरा नाता पुराना इसलिए मेरा जरा लगाव रहता है कुछ जादा करने का मन भी करता है लेकिन जादा करने का मन करता है उसका एक और कारण भी है इन दिनों और उसके लिए मैं हिमाचल की माताओं बहनों को विशेशुप से प्रणाम करता हूँ और हिमाचल के नागरीकों का अभिनंदन करता हूँ और वो काम है वो काम है स्वच्छ कांगी दिशा में हिमाचल के नागरीकों ने जो जागरुता दिखाई है यह अभिनंदन के पाक्र हिमाचल ने कमाल करके दिखाया मैं यहां के सरकारी अधिकारियों को यहां के नागरीतों को स्वच्छता के अभ्यान में जो हिमाचल ने काम किया है उसके लिए बधाई देने से अपने आपको रोक नहीं सकता हो और जब आप स्वच्छता का काम करोगे तो मुझे भी तो आथ के लिए कुछ करने का मन करेगा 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 नहीं करेगा तो इस स्वच्चता के भ्यान को जारी रखोगे और तेज बढ़ाओगे यह स्वच्चता ही है जो टूरीजम को खीच करके लाने वाली है और यह टूरीजम ही है जो आपके परिवार को संप आज हिमाचल की स्थिती क्या है हिमाचल में जमानती सरकार चल रहे हैं यह जमानती सरकार है तो मुझे कॉंग्रेस के लोग मिलने आए एक बार तैसे ही मेरी बात चली है मैंने का यार यह आपके मुख्यमंत्रियों का पूरा परिवार ब्रस्टाचार के मसले में जमानत में बहार है आप सीम बदलते क्यों नहीं है बदलते क्यों नहीं है बोले कैसे बढ़ले हमारी पूरी पार्टी जमानती है कौन बढ़ लेगा वोले वोले हमारे अध्यक्षा वो भी नेशनल लहराल क्रेश ब्रस्टाचार के अंदर जमानत पे आए अब सब जमानत पे है पार्टी भी जमानत पे सरकार भी जमानत पे प्रस्टाचार के आरोपों पे जमानत पे हम मुझे बताईए हिमाचल को ये जमानती सरकार को अब जमानत देनी है का नहीं देनी है मुक्ति देनी है का नहीं देनी है ये कब तक जमानती सरकार को जेलोगे भाई ये भेना ब्रस्टाचार ने इस देश को खोखला कर दी हमारे देश गरीब नहीं था हमारे देश का नागरी अपने कर्तन्यों के प्रति उदासिन नहीं था लेकिन जब उसने देखा कि लूट का माल कुछ लोगों की जेब में जा रहा है तो दीरे दीरे उसने अपना मुँ फेर लिए भायो भेनो फिर से इस देश मना न नया यूग आया है हिंदुस्तान के अवाम का एक-एक पाई का काम अवाम के लिए होगा ये संकल्प ले करके हम सरकार चला रहे है तिन साल हो गए इस सारे तिन साल हो गए भाई यो भनो इस सरकार पर कोई ब्रस्टाचार का दाग नहीं लगा वो दिन याद कीजिए 2014 के ख़वार निकाल दीजिए दिन रात ख़वर आती थी दिन रात एक ही ख़वर आती थी कोईले में इतना तू जी में इतना गया ठलाने में इतना गया दिखने में इतना गया जल में इतना गया नब में इतना गया जमीन पे इतना गया यहीं ख़वर आती दिखने आती थी वो भी एक वक्त था आए दिन सवाल पूछा जाता था कितने रुपिये गए और आज ये भी वक्त है कि मोदी जी को ये पूछा जा रहा है कितने आए यही बरलाव है और इसलिए भाईयों है न चोटा साराज जिह माचल आप सिक्किम देखके आईए मुश्किल से दसलाग भी आबादी है और जितनी आबादी है उतने टूरिस सिक्किम में आते है पूरा और्गेनिक स्टेट बना दिया है भाईयों बनो हिमाचल के अंदर वही ताकत पड़ी है अगर अच्छी सरकार हो लोगों का साथ हो सपने वपार हो जी चाहे वैसा परणाम मिल सकता है और मुझे विश्वास है कि भारती जनता पार्टी आपके सपनों को साथार करने के लिए तयार है और इसले भाईयों बहनों हिमाचल में विकास की नई उचाहिया सडक और बिजली मैं मानता हूं हिमाचल के भागे को बदलने की सब्चे बड़ी ताकत रखते है तुरिजम के लिए भी अच्छी सडके है और आवश्यक बिजली यह गर उपलपत कराई जाए तो टुरिस यहाँ रहने का मंद कर जाएगा वह आ करके भागे का नहीं और जितना जादा रुकेगा उतना जादा धन खर्चा करेगा और जितना जादा धन करेगा वह आपके जेब भरता जाएगा और इसलिए भाईयों बहनों हमारी कोशिस है अभी हमने योजना को लॉंच किया है प्रदान मंत्री सवभागी योजना सहच हर गर को बिजली मिले एक हजार दिन का मैंने का भियाँ उठाया हुआ है कि हिंदुस्तान में एक गाउं भी ऐसा में नहीं रखोंगा जहां बिजली न पहुंचे 80-90% काम पुरा कर दिया है बागी काम भी एक हजार दन के भीतर भीतर पुरा होने वारा है अब मैंने दूसरा बिड़ा उठाया है हिंदुस्तान का कोई भी परिवाद जुक्ती जोपनी में रहता होगा तो भी उसको बिजली का कनेक्शन मिलना चाहिए देख अब पहले का कनेक्शन लेने जाते थे तो बिजली वाले कहते थे हमबा इतना दूर हे वहां ते यहां तक कहमबा लाना है तो इतना खर्चा लगेगा connection का 30,000, 40,000, 50,000, 20,000 रुपया लगेगा तो गरीब आज भी सोता था भाई तेरी बिजली लेने के लिए 20,000, 25,000 खर्च करना पड़े तो मैं 20,000, 25,000 कोई अच्छे घर में किराय पर न चला जाओ connection लेता नहीं था सरकार उसके घर तक खंबा लगेने के लिए त्यार नहीं थी यह मैं जानता हूं उसके पीछे अर्बो खर्बो का खर्चा है लेकिन इस पैसे किसके लिए है जी इस देशवास्चों के लिए ही तो है हमने योजना बनाई है कि प्रदान मंत्री सवभागी योजना के तहट अभी भी हमारे देश में हमारे देश में एक जनरल ही कहें तो पचीस करोड परिवार है पुरे देश में पचीस करोड परिवार है उसमें से चार करोड परिवार ऐसे हैं यह संख्या कम नहीं है चार करोड परिवार ऐसे हैं जिन के पास बिजली का लट्टू नहीं है वो अठारवी शताबदी में जीने के लिए मजबूर है क्या मेरे प्यारे देशवासियों मेरे हिमाचल के प्यारे भाईयों बेहनों मुझे जवाब दीचिए क्या इन चार करोड परिवार गरीब हो दूर दराज रहते हो उनको घर में बिजली कनेक्शन मिलना चाहिए और नहीं मिलना चाहिए ज़रा जोर से बताईए मिलना चाहिए और नहीं मिलना चाहिए देना चाहिए और नहीं देना चाहिए समाए सीमा में देना चाहिए नहीं देना चाहिए ये सवभागी योजना से उनका सवभागी बदलना चाहिए नहीं बदलना चाहिए और इसलिए भाईयों भेनो प्रधान मंत्री सवभागी योजना के तहट इन चार करोर परिवारों में कनेक्शन मुफत में दिया जाएगा जो कनेक्शन को उसको 15-20-20-1000 प्या लगता था वो सरकार बोज उठाएगी और कनेक्शन मिलने के बाद उसको प्रिपेड मिटर मिल जाएगा और जैसे मोबाइल फोन चार्ज कराते हैं वैसे उस मिटर को भी चार्ज करा करके वो अपने घर में बिजली का उप्योग कर पाएगा वो सुपचेन की जिन्दगी जी पाएगा बच्चे पढ़ाई कर पाएगे हिमाचन जो टुरिस्ट प्लेस है अगर यहां यह सुविदा बनती है तो यह टुरिस्ट डेस्टिनेशन के लिए भी बहुत काम आती है भाई के बहनों मैं फिर एक बार भारतिय जन्रता पार्टी हिमाचन प्रदेश का रदेश से आभारवेक्त करता हूं कि आज मुझे आपके बीच आने का मोका दिया और आपने इतनी बड़ी तादाद में आकर के आशिरवाद दिये मैं हिमाचन सरकार का भी आभारवेक्त करता हूं कि इसके पूर्व सरकार के कारकम में मुक्हमंत्री जी समेच समय ने आकर के इसकी सराना की उसका गवरवगान किया मैं उनका भी आभार वेक्त करता हूँ और मैं फिर एक बार हिमाचल वास्यों को रदे से बहुत-बहुत शुब कामनाई देता हूँ अभी अभी विजिया दस्मी का परव गया है हिमाचल का विजिया दस्मी पुरे देश के लिए आनबान शान है और कुछी दिनों में दिपावली का परवाप मनाने वाले है मेरी तरब से हिमाचल वास्यों को आने वाली दिवाले के लिए बहुत-बहुत शुब कामनाई बहुत-बहुत धन्यवाद